आवाज आ रिये के सबको आवाज आ रिये के सबको फड़ा फट से बोलो फड़ा फट से गूदी इवरिवन गूदी इवरिवन गूदी इवरिवन जल्दी जल्दी बताएंगे आवाज आ रिये क्या so that we can start with our revision lecture of SP lecture no. 2 चलो जल्दी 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 टाइम नहीं है बहुत सारा complete करना है बारा बारा chapters है बहुत कुछ complete करना है फटा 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 से बोलो चलो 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 all set all ready to go okay so let's start good evening everyone good evening everyone good evening everyone आज ऐसे ही सुबह आज day 2 था हमारा सुबह हुआ है तुम्हारा OCM का lecture with Karan Sir अभी हम लोग start करेंगे SP का lecture मेरे खयाल से आपको तो अभी पता चल गया रहेगा कि कैसे हम लोग revise कर भा रहे हैं कैसे फड़ाफट से quick revision जो एक last minute का revision सिफ आप लोगों के लिए लेके आए हम लोग सिफ और सिफ आप लोगों के लिए लेके आए हम लोग तो आपको अभी समझ आ गया रहेंगा आपको यह भी confidence आ गया रहेगा कि yes we can score very good marks है की नहीं कर सकते score good marks अच्छे marks ला सकते है बोलो फड़ाफट से अच्छे marks लाएंगे तुम लोग okay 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 good evening good evening good evening good evening everyone good evening everyone चलो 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 start करते चलो कल हम लोगोंने second chapter first chapter start किया था second chapter भी start किया था हम लोगोंने I hope आप घर पे जाके revise कर रहे हो मतलब जो यहाँ पे बैटे थे obviously घर पे जाके revise करेंगे और जो online देख रहे है I hope आप घर पे revise कर रहे हो और अगर revise नहीं कर रहे हो तो अभी से ही revise करना चालू करें जितना भी पड़ा है मैं जादा नहीं बोल रही हूँ आपको पड़ा है उत्ता सबकुछ आपको क्या करना है revise करना है समझा समझा ओके चलो कल हम लोगोंने end किया था कल हम लोगोंने second chapter में देखा था what are equity shares equity shares क्या होता है preference shares क्या होता है वो हम लोगोंने देखा था बराबर है और और उसी के साथ साथ मैंने तुम लोगों को घर पे बोला था कि घर पे तुम जब जाएंगे तब तुम क्या देखने वाले हो types of preference shares क्या देखेंगे types of preference shares तो देखा या नहीं बताओ तो जरा तुम लोगोंने चलो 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 जल्दी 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 बताएंगे देखा या नहीं देखा या नहीं ओके तो एक बार सब देख लेते हैं हम लोग types of preference shares कितने type of preference shares है कितने type of preference shares है cumulative and non-cumulative preference shares फिर आएगा participating and non-participating preference shares next is convertible and non-convertible preference shares और last में आया है redeemable and irredeemable preference shares ये 4 type of shares है वैसे दिखा जाये तो आए types of shares है कौन से कौन से है cumulative preference shares next है non-cumulative preference shares फिर आया participant preference shares non-participating preference shares convertible preference shares non-convertible preference shares redeemable preference shares irredeemable preference shares सबने पढ़ाए very good very good very good very good सबने देखा है अभी nerve okay सबने देखा है चलो start करते हैं अगले question के साथ अगले question के साथ रात करते हैं और उसी के साथ retained earnings जो है वो आपको बता है आपके reduced syllabus में है तो you don't have to do anything चलो next आया हमारा sources of borrowed capital मेरेको फड़ा फट से बताएंगे equity हम लोगोंने क्या देखा था own capital and borrowed capital तो on capital में क्या क्या covered है the own capital documented Mes shares बराबर है shares and borrowed capital में क्या covered है तुम्हारा borrowed capital में covered है debentures तो फड़ाफट से मेरे को type करके बताएंगे debentures का मतलब क्या होता है debentures का मतलब क्या होता है मेरे को फटाफट फटाफट से बताएंगे तुम लोग debentures का मतलब क्या होता है जल्दी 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 का मतलब क्या होता है अब हम देखेंगे बोरोड कापिटल that is किस के बारे में पड़ेंगे हम लोग डिबेंचर के बारे में जैसे शेर जो भी खरीता है उनको हम लोग क्या बोलते हैं डिबेंचर होल्डर बोलते हैं वैसे डिबेंचर जो भी लेता है उनको हम लोग क्या बोलेंगे डिबेंचर होल्डर बोलेंगे क्या बोलेंगे उनको debenture holders right Ansh मैंने type नहीं पूछा आपको what is debenture वो पूछा था मैंने आपको what is debenture okay very good acknowledgement of depth debenture का मतलब क्या है acknowledgement of depth very good I am liking it कि तुम लोग पढ़ रहे हो very good very good very good acknowledgement of depth और एक चीज लिखेंगे it is an important source of acquiring borrowed capital to meet long term किसकी बाद चल रहे है यहापे long term की बाद चल रहे है चलो I hope तुम लोगो ने लिखा रहेंगा I hope तुम लोगो ने लिखा रहेंगा चलो एक बाद देखते debentures का मतलब क्या है are one of the principal sources of raising capital to meet long and medium term financial needs over the years debentures have occupied a significant position in the financial market Latin word it is derived from the Latin word called as debre called as debre which means to own which means to owns और definition कहा पे दिया हुआ है definition debentures का कही पे भी दिया नहीं हुआ है the term debenture has not defined clearly under Companies Act कोई भी definition नहीं दिया हुआ है कोई भी clear definition नहीं दिया है सिर्फ इतना बोला है it is an acknowledgement of debt कोई भी definition दिया हुआ है क्या नहीं दिया हुआ है बस इतना बोला है it is an acknowledgement of debt चलो इसके फड़ा फट से features देख लेथे debentures के features first feature है that is it is a promise debenture is a promise by company that it owns specified sum of money to holder of the debenture मेरे को ये बताओ फड़ा फट से जल्दी से बताएंगे preference shares का face value क्या था preference shares का face value क्या था preference shares का face value फड़ा फट से बोलो preference share का face value क्या था जल्दी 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 preference share का face value अरे बोलो preference share का face value क्या था okay 100 very good 100 था 100 था very good और अभी वही अगर हम लोग debentures का देखेंगे face value of debenture क्या था क्या है carries high denomination it is rupees 100 और in multiples of 100 it is rupees 100 और in multiples of 100 फिर आये time of repayment time of repayment debentures are issued with the due date stated in the debenture certificate चैसे share certificate को share holders बुलाते थे जो भी shares खरीता है उसको share holder बुलाते थे और उसको क्या मिलता था? share certificate मिलता था वसी तरह से debentures जो भी debentures को hold करता है उसको हम लोग क्या बुलाते है debenture holder बुलाते है और उसको क्या मिलता है? debenture certificate क्या मिलता है? debenture certificate the principle of amount of debenture is repaid on maturity date अच्छा अभी तुमको difference between भी आ सकता है difference between shares and difference between debentures ये question भी तुम लोगों को आ सकता है important questions है shares and debentures और एक चीज मिलको आपको बतानी है अगर किसी का भी OCM का lecture miss हो गया है किसी का भी live lecture miss हो गया है तो description में आपको दोनों lectures की link दी हुई है और अगर कल का भी आपका SP का lecture miss हुआ रहेगा तो उसकी भी link आपको description में दी हुई है और साथ ही साथ में जो important questions है SP के जो important questions है वो भी आपको PDF दिया गया है description में so kindly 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 if you have missed this kindly do watch them ठीक है? चलो ओके priority of repayment debenture holders have a priority in repayment of debenture capital over the other claimants of the company and next is assurance of repayment debenture constitute a long term debt they carry on assurance repayment on the due date कभी भी repayment होगा तो कब होने वाला है वो repayment कभी भी repayment होगा repayment जबी भी होगा तो कब होगा on the due date that is on the maturity date आपकी जो due date, maturity date रहेंगी उसके बाद आपका debenture का repayment होने वाला है तो जैसे ही हम लोग shares पे shareholders को dividend मिलता है वैसे debenture holders को क्या करना पड़ता है interest pay करना पड़ता है जो भी loan ले रहा है उसको क्या करना पड़ेगा आगे जाके interest pay करना पड़ेगा समझागे सबको समझागे तुम लोगो को चलो चलो देखे आगे interest अभी तो बात की interest की और interest आ गए अपना अपना तुम्हारा profit हो या नहीं हो हमारा कोई भी लेना देना नहीं है interest तो तुमको पे ही करना पड़ेगा समझा क्या चलो पार्टी स्टू दे बेंचर्स क्या क्या पार्टी से कमपनी इस इन्टी विच बोरोज मनी नेक्स क्या है कौन है ट्रस्टी अ कमपनी है तो अपोईंट आ इंपोईंट पोईंट बहुत जादा important point है trustee को क्या करना पड़ेगा trustee को appoint करना पड़ेगा company को किसको appoint करना पड़ेगा debenture trustee को appoint करना पड़ेगा if it is offering debentures of more than 500 people तुमको question आ सकता है कि when is debenture trustee appointed when a company appoint debenture trustee तो तुम क्या लिखेंगे जब तुमहारे पास debentures जो है वो कितने से ज़ादा है 500 से ज़ादा लोग है debentures के लिए तो तुमको debenture trustee appoint करना पड़ेंगा debenture trustee मतलब कौन रहता है यदि debenture trustee appoint करना है तो debenture trustee कौन रहेंगा जो हर एक को देखेंगा न अब इतना तो टाइम नहीं company के पास की more than 500 people है और वो क्या करेंगे फिर इसका भी देखेंगे उसका भी देखेंगे सब का देखेंगे possible है क्या वैसे करना बिल्कुल भी possible नहीं है इसलिए इसलिए ऐसा बोला गया है कि आप किसको appoint करते हो debenture trustee को appoint करते हो जैसे agent appointed रहता है हर एक चीज के लिए कि agent है तो फिर पूरा सब कुछ करने की क्या जरूरत है agent तो बैटा ही है ना है कि ने agent तो बैटा है तो अपन क्यों काम मतलब अपन क्यों directly जाए agency काम करवाते है वसी तरह से है इस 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 पार्टी विथ हूम the company deals with the debenture holders the company makes an agreement with the trustee it is known as trust deed जो भी agreement बनाते है उसको क्या बोलते है क्या बोलते है उसको trust deed बोलते है it contains the obligation of companies, rights of debentures, powers of trustees, etc अचा ये सारी चीजे भी या तुम बोलो ये interest की चीजे भी जो interest fixed है कौन से percentage पर फिक्स्ट है ये भी debenture certificate में आएगा तुमारा क्योंकि वही टेक तुमारी चीजे है ना कि तुम debenture भी hold कर रहे हो सारी terms, conditions वगारा सब कुछ तुमारे certificate में आएगा बराबर है चलो and next is debenture holders these are the parties who provide the loan and receive debenture certificate as an evidence अभी तो बात करें debenture certificate की बराबर next is authority to issue debentures according to the Companies Act 2013 section 179 subsection 3 the board of directors has the power to issue debentures किसके पास right है किसके पास right है board of powers directors के पास right है कि वो क्या कर सकता है debentures को issue कर सकता है status of debenture holders debenture holder is the creditor of a company इसको सब लोग mark करके रखेंगे a very important question MCQ के लिए आ सकता है fill in the blanks के लिए आ सकता है true or false के लिए आ सकता है हर एक चीज के लिए आ सकता है तो इसको तुम पहले ही mark करके रखेंगे इसको फड़ा फट से mark करके रखेंगे since debenture holder is a loan taken by the company interest is payable on it at the fixed rate at fixed interval until the debenture is redeemed next is no voting rights इनको क्यों कोई rights देंगा ये तु उदार ले रहे ना अपने से तो इनको तुम क्यों rights देंगे क्या दे सकता है rights क्या लगता है तुम लोगों को obviously तुम इनको कोई भी rights नहीं दे सकते no company shall issue any debenture carry any voting rights debenture holders have no right to vote at general meeting of the company अच्छा माम 14-14 points है 14-14 points है इतना सब लिखना जरूरी है क्या इतना सब लिखना जरूरी है क्या अगर आपका question से 5 mark के लिए आपको आएगा तो आपको max to max 7-8 points तो लिखने ही लिखने है और अगर ये question आपको आता है 8 marks के लिए तो मैं तो बोलूँगी कि भाई सब लिखनो मैं तो on serious notes बोलूँगी कि आपको पूरा का पूरा answer लिखना है एका दो points नहीं लिखा तो भी चलेगा लेकिन इलाब तो ट्राई कि आप पूरा का पूरा answer लिखोगे security debentures are generally secured by fixed or floating charge on asset of the company if the company is not in a position to make payment of interest or repayment of the capital the debenture holder can sell off charge property of the company and recover their money क्या security है क्या security है इस में अब फर एक्जाम्पल एक्जाम्पल एन ए ने पैसे लिए company से ए ने क्या लिए पैसे लिए company से बराबर है that is loan लिया company से कितने लाग का एक लाग का loan लिया जिस पर तुम्हारा interest कितना था 10% for example for example कितना था 10% interest है बराबर है तो तुमको हर बार कितने बरने पढ़ेंगे पैसे कितने मेने के पैसे मतलब मेने मेने कितना interest बरना पढ़ेंगा बूलो फडाफर्ट से कितना interest बरना पढ़ेंगा यार यह तो अभी बोली सकती हो या तो तुमको पता ही रहेंगा calculation तो तुम सही से करी सकते हो कितना interest बरना पढ़ेंगा इनको अब यह जो भी interest रहेगा यह जो भी interest रहेगा if it is not possible for A if not possible for A to repay तो क्या होगा? इसने जो भी प्रॉपर्टी रखी हुई है जो भी प्रॉपर्टी रखी हुई है या जो भी सिक्योरिटी रखी हुई है company के पास क्योंकि लोन तो तुमको ऐसे कोई देगा नहीं जब भी bank वाले भी लोन ले रहे हैं जो तुम बोलते हो obviously है कि नहीं तो तुमको कुछ ना कुछ तुमारे security के लिए तुमारे property तो कुछ ना कुछ तुमको company के पास रखना पड़ेंगा and in return तुमको company क्या देंगी पैसा देंगी अगर A ने repay नहीं किया अगर A को possible नहीं हुआ इंट्रेस्ट पे करने के लिए और अगर A को possible नहीं हुआ वो capital repay करने के लिए फिर company क्या कर सकती है company वो assets को या securities या जो भी रखी थे जो भी securities रखी थे उसको क्या कर सकते है जब्त कर सकते है या और उसको फिर बाद में जाके बेच सकते है उसको फिर बाद में जाके क्या करेंगे बेच सकते है समझा नेक्स्ट है issuer debentures can be issued by both private company and public limited company ये ध्यान में रखना listing debentures must be listed with at least one recognized stock exchange stock exchange के दो types कौन से कौन से जल्दी जल्दी बताएंगे stock exchange के दो दो type कौन से कौन से है कौन से कौन से type stock exchange के जल्दी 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 बोलो two types of stock exchange कौन से कौन से type है two type of stock exchange कौन से कौन से types है जल्दी बताएंगे एक है Bombay stock exchange और दूसरा कौन सा है NAC that is National Stock Exchange last is transferability debentures can be easily transferred through the instrument of transfer a very clear picture of the features of debentures क्या है features of debentures a very clear picture ये सारे तुमारे क्या है features है ये तुमारे लिए तुमारा important question बनता है कितने भी बाग करोगे तुमको ये चलेगा कितने बार भी माग करोगे चलेगा very important question again very good सब बच्चे सब बच्चे जवाब दे रहे बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को सब बच्चे जवाब दे रहे very good very good very good very good चलो जाए आगे जाए आगे अब तक clear हो गया सब फड़ा फट से देखेंगे हम क्या types of debentures कौन से types of debentures है कितने types of debentures है on the basis of security first कौन सा है secure debenture or unsecured debenture on the basis of security that is what secure debentures and unsecured debentures on the basis of transfer कौन से कौन से है registered and bearer debenture क्या है registered and bearer debenture on the basis of repayment एक है redeemable और एक है irreademable and on the basis of conversion एक है convertible और दूसरा है non-convertible यह जो main points है यह तुमको ध्यान में रखने है यह जो चीज है यह तुमको बहुत जादा important है यह तुमको ध्यान में रखनी है अगर तुमको यह ध्यान में रखे तो यह वाली चीज है अराम से आप क्या कर पाऊंगे कर पाऊंगे learn पड़ आफर से debentures types of debentures का draw करें क्या अपन लोग चाट types of debentures कौन से कौन से debentures है देखो next है on the basis of transfer next है on the basis of repayment and next है on the basis of conversion on the basis of what conversion done अब इसमें आएंगे दो types कौन से कौन से है कौन से कौन से है तुमारे secured and unsecured debentures secured and unsecured debentures next है registered and bearer debentures कौन से है next registered and bearer debentures उसके आगे है redeemable irredeemable and last है conversion non-conversion यह सारे तुमारे क्या है types of debentures क्या है तुमारा types of debentures clear जल्दी जल्दी से बोलो अब तक अगर सब समझ गया है तो जल्दी जल्दी से मेरे को एक thumbs up दो so that we can move forward we can move forward फड़ा फड़ से बोलेंगे फड़ा फड़ से बोलेंगे अपने को third chapter start करना है उसी के साथ साथ letter का सिव एक format देखना है कि letter कैसे लिखते है करके क्या के important चीजे है जो तुमको letter में लिखनी है तो चल्दी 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 बताएंगे बहुत important session है बहुत ज्यादा important session है ये and and और एक चीज जो हमारे सब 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 है सब believe करते है आका सब believe करते है तेजा सर believe करते है कि sharing is caring तो जो भी जो भी तुमारे friends रहेंगे जो भी needful रहेंगे उनको सब को बोलना है कि we are live on YouTube channel for only you people जहाँ पे हमलोग लेके आए है सारे subjects का revision source subjects का revision you have heard it very right OC का revision चल रहा है उसी के साथ साथ शाम में हमारा SP का revision चल रहा है बहुत जल्दी accounts का revision और बहुत जल्दी होने वाला है economics का भी revision economics का भी revision होने वाला है और उसी के साथ साथ सुबह ही मैंने भी देखा था काफी बच्चों का ऐसा था कि C.A. का कैसे चालो होने वाला है C.A. में के क्लासे कब चालो होने वाल है तो आयो टेल यू वन तिंग अगें सुबह तो वैसे भी करन सर ने बताया है कॉंटाक नमबर कौन सा कोर्स करना है कहां रहते हो यह सारी चीज़े आपको कहां मेसेज करनी है कहां मेसेज करनी है जिसका भी कोई भी क्वेरी रहेंगा we are there to solve you कहां मेसेज करेंगे 9545879706 किस पर करेंगे 9545879706 ठीक है समझा चलो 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 आगे बढ़ते फड़ा फड़ से देखेंगे deposits देखना है bonds देखना है और इसके बाद we are done with the chapter almost acceptance of deposit public deposit as an important source of financing short term requirement long term में क्या देखा था अपन लोगों ने debentures क्या थे तुमारे लिए debentures क्या था तुमारे लिए long term था बराबर है क्या था तुमारे लिए long term था और वही अगर अभी तुम लोग deposits की बात करेंगे deposits की बात करेंगे तो क्या है ये short term क्या है ये short term deposits मतलब deposits की बात करेंगे तो short term के लिए what is deposit basically all about companies received fixed deposit from the public for the period ranging from 6 months to 36 months यह पर इतना time period दिया हुआ है six months 36 months मतलब तीन साल का बराबर है तीन साल का दिया हुआ है such deposits are called as public deposits जो भी deposits जो भी company जो भी deposits ले रही है fixed deposits जो भी ले रही है वो एक fixed time पे ले रही है fixed period fixed amount ले रही है क्या ले रही है एकदम से fixed period fixed amount ले रही है जो भी deposits है, fixed period, fixed amount ले रही है इसलिए, इसलिए, इसलिए उसको क्या गोला गया है, किसको दिया हुआ है, public deposits को दिया हुआ है इसलिए हम उसको क्या बोलेंगे, public deposits Under this method, general public is invited to deposits, they are saving with the company for a varied period Interest is paid by the company on such deposits अब for example, उपर तो अपर लोगों ने देखा था, debentures की बात कीती, debentures में क्या होता है, loan मिलता है, loan देते है और सामने वाले इंसान, obviously company को क्या pay करते है, interest पे करते है अब deposits में क्या होता है, जो public in general है, जो public in general है वो क्या करते है, deposits देती है, किसको देती है, deposits, पैसे देती है, किसको देती है, deposits Company को देती है, क्या करते है, company And in return, company क्या करते है, interest पे करते है Company क्या करते है, interest पे करते है, किसको interest पे करते है, public in general, जिसने भी deposit क्या हुआ है, उसको interest पे करती है clear? समझ में आ गया? चलो The company issues deposit receipt to the depositor अभी ये chapter में तुमको confuse नहीं हो रहा है जो भी shareholder है, shareholder का कुछ अलग part है debentures holder है, तो उनका कुछ अलग part है किसी को debenture certificate मिलता है, trust deed बनाना पड़ता है हर एक चीज करनी पड़ती है तो सब कुछ एक दूसरे में mix मत करना वुमिर को आपको बताना है shares का shares में ही रहने देना, debentures का debentures में ही रहने देना shareholder को dividend मिलता है, debenture holder को क्या मिलता है interest पे करना पड़ता है उसी के साथ-साथ यहाँ पे the company issues क्या deposit receipt issue करती है to the depositor जो भी deposit कर रहा है उसको अपने लोग क्या बुलाएंगे, depositor बुलाएंगे the terms of deposits are mentioned in the deposit receipt deposit receipt is an acknowledgement of debt or loan by the company and deposits are either secured or unsecured loans after to the offer to the company अब आप लोग क्या करेंगे, यह meaning आप पढ़ेंगे क्या करेंगे एक introduction जो है, वो तो मैंने आप लोगों को बताया हुआ introduction जो है, वो already मैंने आपको बताया हुआ है आपको सिफ क्या पढ़ना है, क्या पढ़ेंगे तुम लोग meaning पढ़ेंगे, बराबर है और मेरे को पूरा बरुसा है कि आप लोग meeting पढ़ेंगे and अगर नहीं पढ़े, तो मेरे को पताया है, तुम पढ़ लेंगे, तो फिर मेरे को कोई problem ही नहीं है I know that you will be doing it चलो, समझ में आ गया जाए फड़ा फट से bonds के उपर bonds क्या होता है bond is a debt security क्या है security, bond क्या है तुमारे लिए security है, क्या रहेगा तुमारे लिए security, MCQ के लिए fill in the blanks के लिए, match the falling के लिए, कही पे भी आ सकता है कही पे भी आ सकता है, तो इसको भूलेगा मत इसको जितना भी मा कर सकते है, उसको मा करके रखिये, it is a formal contract to repay borrowed money with the interest, bond क्या है loan है, bond क्या है loan है, the holder of the bond is a lender to the institution, he is a creditor of the company अब तक जितना भी पड़ा है, debenture holder is also creditor of the company और उसके साथ साथ, जो भी lender है, वो कौन है creditor of a company है all bonds have maturity date and is paid in cash at certain date in the future cash की बात की है, यहापे credit की बात करी हुई है, क्या? नहीं, यहापे किस की बात की हुई है, cash की बात की हुई है चलो देखते, फड़ा फट से features features, nature of finance, it is a debt finance and it provides long term finance, मतलब क्या है long term के लिए है, but एक period दिया हुआ है, debenture holder किस के लिए है, long term के लिए है, और उसी के साथ साथ जो अपना bond है, वो भी किस के लिए है long term के लिए, तो short term के लिए क्या बचा है deposits जो है, वो किस के लिए होगा तुमारा short term के लिए होने बाला है nature of finance, it is a debt finance, it provides long term finance, the bond can be issued for longer period, that is 5 years, 10 years, 25 years, और 50 years, 50 years के लिए हो सकता है next आया हमारा status of bondholders bondholders का मतलब क्या है bondholders का मतलब है the bondholders are creditors since they are creditors and non-owners they are entitled to participate in the general meeting and they have no voting rights and hence no participation in the management, अरे यार ये creditor है, तो कोई भी इंसान या कोई भी company creditor के हाथ में क्यू देंगी voting rights, बताओ मेरे को देंगी क्या कोई भी कोई भी company creditor को क्यू voting rights देंगी, possible नहीं है मतलब, देने का कोई सवाली नहीं उठता एक बाल से डेटर रहा तो भी समझेंगा क्यू कि owner है ना, एक बाल से owner रहा तो भी चलेंगा बट ये तो creditor है तो क्यू देंगी rights, है की नहीं returns on bonds, the bondholder get a fixed rate of interest, it is payable at regular interval or at the maturity of the bond and last is repayment, bonds have specific maturity date on when the principal amount is repaid, अगर तुमने एक चीज देखे रहेंगे ना, almost 4-5 points ऐसे है, 4-5 points ऐसे है, जो हर एक इसमें हर एक इसमें है, मतलब क्या है debenture holder में भी है shareholder में भी है, वही deposits में भी है, और वही कहां पर है, bonds में भी है, तो almost हर एक जगा पे same to same, same to same points जो अंदर का है, वो difference है इसलिए confuse मत होना बिलकुल भी मत होना, बहुत easy chapter है, बहुत ज़्यादा scoring है, HP, मतलब तुम अराम से अराम से बहुत उच्छे से score सकते हो इसमें, सिर्फ इतना है कि बच्चे क्यों, मतलब परेशान हो बच्चे क्यों कंटाला करते है क्योंकि theory paper है लेकिन theory paper बहुत ज़्यादा scoring है और especially ऐसा subject जो मतलब हर एक चीज debenture, shareholders, bonds, deposits हर एक चीज यही चीजे बता रहा है तो फिर, तो बहुत easy है यह ठीक है, अब मैं बोल रही है, तो थोड़ा सो भरसा कर लो easy ही रहेंगा करके है कि नहीं, चलो जाए, आगे, बड़े, आगे अब तक का समझ गया, फड़ा-फट से बोलेंगे फड़ा-फट से बोलेंगे, समझ गया क्या आपको चलो American Depository Receipt and Global Depository Receipt यह तुमको आ सकता है specially, specially, short notes में कहा सकता है specially, specially, सिर्फ और सिर्फ जादा करके possibility है कि यह तुमको आ सकता है short notes में, clear, चलो In India Shares of Public Companies are listed Listed Companies कौन होती है कौन सी Listed Companies होती है, फड़ा-फट फड़ा-फट से बोलेंगे, Listed Companies का मतलब क्या है Listed Company कौन होती है जल्दी-जल्दी बोलेंगे, जल्दी-जल्दी बताएंगे Listed Companies कौन होती है, क्या होती है कैसे होती है, how do you tell it as a listed company फड़ा-फट से फड़ा-फट से फड़ा-फट से बताएंगे Listed Company क्या होती है चल्दी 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 Listed company are listed and traded on various stock exchange like BSE that is Bombay Stock Exchange and National Stock Exchange तो थोड़े time पहले ही आपने बोला था BSE and NSE थोड़े time पहले ही बोला था ना BSE and NSE तुम लोगों नहीं बोला था, right Well, adoption of free economic policy and due to globalization some of the Indian company's shares are listed and traded on foreign stock exchange like New York Stock Exchange or National Association of Security Dealer Automated Quotation To list shares on this stock exchange, company has to comply with policies of those stock exchange अभी ऐसे तो कोई भी उट सोट जो भी आएंगा वो नहीं करेंगा ऐसे तो कोई भी नहीं आएंगा, बराबर है कि नहीं obviously कुछ तो rules रहेंगे, कुछ तो regulations रहेंगे, कुछ तो policies रहेंगी बराबर है कि नहीं, कुछ तो policies रहेंगी जिसके लिए तुमको क्या करना है क्या करना है, कहाँ पे stated रहेगा you will have to go according to the stock exchange वाला thing the policies of the stock exchange are different than the policy of Indian stock exchange therefore those Indian companies which are not list, their shares directly on foreign exchange get listed indirectly using ADR and GDR जहाँ पे भी Indian companies दो है, जो list नहीं हो सकती directly जो list नहीं हो सकती, वो कहाँ list होती है using ADR and GDR ADR and GDR ADR and GDR are dollar-euro-denominated instrument traded in USA and Europe stock exchange again a important point again a very important point USA and Europe stock exchange Indian companies issue shares to an intermediary called as depositories अच्छा ये जो है depository, अपन लोगो ने depository link भी देखा हुआ है DP भी देखा हुआ है, हर एक चीज़ देखे हुए तो ये chapter number 11 में देखेंगे, 10-11 में देखेंगे अभी इतने tension नहीं की जरूँत नहीं है अभी सिफ क्या समझेंगे तुम Indian companies shares to an intermediary call as depositor जैसे agent रहता है वैसे basically क्या रहता है? Depositor रहता है चलो, act as an foreign depository bank The depository bank issues ADR and GDR to investor against this shares The ADR and GDR represent fixed number of shares These ADR and GDR are then sold to people in the foreign country ये जो ADR और GDR है ये कहाँ पे sell होता है फिर कहाँ पे आगे जाके होता है sold to foreign countries कहाँ पे हो रहा है? foreign countries में बेचा जा रहा है And they are traded like regular share जो regular share होता है जो regularly तुम share में transaction कर रहे हो dealing कर रहे हो उसी तरह से किसमे होता है? ADR और GDR में भी same same वही होता है ADR और GDR Again the full form क्या? Full form है इसका? American Depository Receipt or Global Depository Receipt American Depository Receipt or Global Repository Receipts The prices fluctuate depending on the demand and supply Both ADR and GDR are Depository Receipt but only difference is the location where they are traded एक American है और एक क्या है? Global है एक American है और एक क्या है? Global है If the Depository Receipt is traded in USA it is called as American Depository Receipt no doubt obviously America and USA पता है आप लोगों को तो right and if it is traded in a country other than USA it is called as Global Depository Receipt अगर USA में है तो क्या बोलेंगे तुम लोग? क्या बोलेंगे तुम लोग उसको American Depository Receipt और अगर other than USA है तो क्या बोलेंगे? Global Depository Receipt Non-Resident Indians and Foreign National can invest their money in India by purchasing ADR and GDR They can buy ADR and GDR using their regular equity trading account तुमारे regular equity trading account है बुसी से तुम लोग क्या खरीच सकते हो? American Depository Receipts और Global Depository Receipts तुम खरीच सकते हो The company pays dividend in home currency to the depository bank and the depository bank converts it into the currency of investors and pay dividend अभी USA का बात करें American Deposit Receipts है तो वो क्या करती है? वो खुद के currency में bank को बेचती है और फिर bank क्या करती है? जो तुमारा respective currency रहेंगा उस हिसाब से तुम लोगों को तुमारा dividend पे करती है and these are the exchange on which GDR is traded as follows यह सारे तुमारे क्या है? एक्सचेंज जहाँ पे GDR तुमारा होता है राइट? समझ में आया समझ में आया कह तुम लोगों को? चल जाए आगे बड़े आगे last question यह chapter का that is commercial banks commercial bank मतलब क्या है? number of sources of financing short and medium term business requirements among this commercial bank constitute the most pre-dominated stores commercial bank plays a very important role in corporate financing in India corporate financing वाला chapter जो first chapter है हमारा वही हम लोगों ने देखा था very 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 first chapter what is introduction to corporate finance जहापे हम लोगों ने देखा था finance क्या होता है फिर corporate finance क्या होता है अब हम आए थे second chapter पे जहापे तुमारे sources क्या है कहा कहा से तुम अपने finance को collect कर सकते हो कहा कहा से finance को ला सकते हो वो second chapter में था जिससे हम लोगों ने देखा कि commercial bank किसके लिए important है plays a significant role in where corporate financing commercial bank by introducing variety of deposit schemes tailored to individual depository needs mob up savings of people and make use of these savings to meet varied requirements of corporate enterprises चलो फड़ा फड़ से अभी सिर्व एक main points देखेंगे अंदर का आपको जो भी है वो आपको खुद को एक बार पढ़ना पढ़ेंगा क्या क्या है what are the innovative schemes for reimbursement of credit कौन से कौन सा है एक है overdraft फिर कौन सा है cash credit है फिर कौन सा है cash loan है and next is discounting bills of exchange यह तुमारे सारे क्या है schemes क्या है तुमारे सारे यह schemes है इस में से कोई भी तुमको short note के लिए आ सकता है या फिर explain the terms के लिए भी आ सकता है किसके लिए आ सकता है explain the terms के लिए भी आ सकता है इसका जो past paper है मतलब गाए बार भी नहीं हुआ उसके गाए बार भी नहीं हुआ तो जो last paper अब तक का तुमारे 12 का हुआ है वो paper अपन लोग जरूर देखेंगे so that तुमको थोड़ा तो confidence आजाए कि हाँ ये भी हो गया, वो भी हो गया सब हो गया करके तो एक paper अपन लोग जरूर देखेंगे उसी के साथ-साथ तुमको समझ में आएगा कि किस हिसाब से questions आते हैं क्या type of questions आते हैं जो मैंने already तुम लोगों से discuss कर चुकी हूँ बराबर है, मेरा काम है आपको revise करवाना लेकिन उसी के साथ-साथ आपका काम भी रहेगा कि आप लोग क्या करेंगे आप लोग भी मानदारी से revise करेंगे घर पे बैठने के बार नहीं तो फिर ऐसा होगा कि बस अभी पढ़ लिया देख लिया, फिर देखेंगे exam के एक दिन पहले ऐसा नहीं चलेंगा 12-12 chapters है तुम लोगों को ठीक है, I agree उसमें से 3 chapters तुमारे letters के है लेकिन उसको ignore मत करना वो भी पढ़ना है समझ में आया? अच्छा, ये वाला जो financial institutions है ये क्या है, तुमारा reduced है syllabus में नहीं है तुमारा उसी के साथ साथ trade credit जो है, वो भी reduced है वो भी तुमारे syllabus में नहीं है वो भी तुमारे syllabus में नहीं है समझा? clear हो गया देखो मैंने बोला थाने तुमको shares का आएगा shares and debentures का difference between आएगा shares, equity shares and preference shares का difference between आएगा owned capital and borrowed capital का difference between आएगा तो ये चोटे-चोटे चीज़े है ना ये बहुत important करती है बहुत matter करती है और तुम लोगों को करना ही पड़ेगा clear समझ में आया है सब लगों को second chapter पूरा clear हो गया है कोई भी doubt है के फड़ा-फट से अगर कोई doubt रहेगा तो पूछो मेरे को जल्दी-जल्दी-जल्दी so that we can start with the letters वाला chapter सबसे पहले सिर्फ एक format करेंगे सिर्फ एक format करेंगे जो तुम लोगों को learn करना पड़ेंगा और कुछ ने एक format है जो तुमको learn करना पड़ेंगा जो तुम तीनों chapter में use कर सकते हो सिर्फ एक format है जो तुमको learn करना पड़ेंगा जो तुम तीनों chapter में use कर सकते हो जल्दी-जल्दी बताओ all clear with second chapter first chapter, second chapter all clear so that फड़ा-फड से we can start with the next letters वाला chapter okay, very good, a good thumbs up चलो सिर्फ एक format देखेंगे, सिर्फ एक format देखेंगे, सिर्फ एक format देखेंगे correspondence with the members अब एक बार chapter के नाम देख लेते, क्या-क्या है अपने देखो, introduction हो गया, ये हो गया चलो, आज आते हैं यहाँ पर correspondence, what is correspondence, what is correspondence correspondence का मतलब क्या है communication through letters तुम लोग क्या कर रहे हो, communication कर रहे हो, through what, through what, letters कर रहे हो तो किसको किसको है, members को है, debenture holders कर रहे है, depositors को है मतलब देखो, भी members तो तुमको पता है, members कौन होते है, company के उसी के साथ साथ तुमको ये भी पता है all clear, very good, very good, very good, all clear, very good उसी के साथ साथ तुमको पता है कि debenture holders कौन होता है बराबर है, जो debentures को hold करता है, obviously बराबर तुम यही बोलेंगे, यही जवाब देंगे, मेरे को पता है फिर depositors तुमको ये भी पता है कि depositors भी कौन होता है तो ये तीनो लोग कौन है वो तुम लोगों को पता है अभी it's just that you have to be in a correspondence with them correspondence मतलब communication through letters क्या है communication through letters चलो only a format only a format फड़ा फड़ से format पे आएंगे ये तुमारा format है format मतलब क्या सबसे पहले सबसे पहले तुमारा format में क्या आ रहा है अब ये कौन सी company है जिसको letter लिख रहा है या जोड लिख क्या है कौन सी company है ये और देखू बहुत जादा scoring है lessons कुछ होड़ना नहीं है मैने तुम लोगों को कल भी बताया था तीनों questions आते हैं, तीनों में से आपको 2 questions करने हैं, 2 questions complete करने हैं, जो 5-5 marks के रहेंगे, बहुत अच्छे से score कर सकते हो, 10 marks तुमारे हाथ में है, बहुत अच्छे से तुमको 10 marks मिल सकते हैं, तो बिल्कुल भी चोड़ना नहीं है, 10 marks को और इसी के साथ साथ पड़ावट से बता तो क्या लिखेंगे, name of own company, name of own company, खुद के company का नाम, जो letter लिख रहा है, that is I am writing the letter तो मेरे खुद के company का नाम आएंगा, बराबर है, ये first है तुमारा, ये क्या है, first है, name of own company फिर second क्या आएगा, यहाँ पर address आएगा, क्या आएगा, यहाँ पर address आएगा, क्या आने बाला address किसका, खुद के company का address, नहीं तो खुद के company का नाम लिखेंगे, और address किसी और का लिखेंगे, चलेगा, क्या नहीं चलेगा फिर क्या आएगा तुम्हारा SIN नंबर SIN नंबर आएगा Company identification number अब SP पूरा पढ़ा ही है तो तुमको पता ही रहेंगा और जिसने भी नहीं पढ़ा अटेंशन मत लीजिए SIN नंबर भी देखेंगे SIN is what Company's identification number बराबर इतना हो गया तीन पॉइंट समझ गया आप लोगों को यह तीन पॉइंट आएगे बराबर चलो जाए आगे अब अब अपने left में मतलब तुम्हारे right में मेरे left में मतलब तुम्हारे right में क्या आएगा तुम्हारे भी left में ही आएगा obvious बात है क्या आएगा यहाँ पर phone number आएगा यह fourth है fifth क्या आएगा तुम्हारा fax number आएगा sixth क्या आएगा तुम्हारा reference number आएगा sin number गलत लिखके मत आना sin number सही से correct वाला लिखके आना फड़ा फट से मेरे को बताएगे sin number में alphabets कितने sin is a alphanumerical number sin क्या है तुम्हारा alphanumerical number रहेंगा फड़ा फट से बताएगे मेरे को कि कितने alphabets है और कितने numbers है नहीं तो ऐसा हो जाएगा खुद से मन से कुछ भी लिखेंगे और फिर exam में गलत हो जाएगा sense नहीं बनेंगा रहेंगा तुम 12 डिजिट का number और तुम सिर्फ 5-6 डिजिट लिखे आएगे कोई sense नहीं बनेंगा मेरे को फड़ा फट से बताएगे alphabets कितने है और numerical कितने है इसमें alphabets कितने है और numerical कितने है इसमें फड़ा फट से बताएगे मेरे को sin में जल्दी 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 बोलेंगे जल्दी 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 बताओ चलो जल्दी जल्दी बताओ चलो तब तक मैं आगे बढ़ती हूँ first आएगा तुमारा name of the company second आएगा तुमारा address, third आएगा तुमारा sin, fourth आएगा तुमारा phone number, फिर आएगा तुमारा fax number very good, very good very good, very good, very good कितने है 21 digit का numerical number रहता है, alpha numerical number रहता है 21, जसमें 6 तुमारे क्या रहते है, alphabets रहते है, 6 alphabets and 15 क्या है तुम्हारा number 15 क्या है तुम्हारा number very good कितने का number रहता है alpha numerical 21 का alpha numerical number रहता है फिर why phone, fax, reference number तुम्हारे left में तुम ये सब लिखेंगे और तुम्हारे right में तुम लोग क्या लिखेंगे फिर 7 क्या आएगा website का नाम आएगा अभी बोलना मत website ही नहीं है हमारे company के अशी हो Sad के आएगी तुम्हारा क्या website फिर आएगा तुम्हारा email ID फिर क्या आएगा तुम्हारा date जिस दिन तुम date लिख रहे हो वो आएगा जिस दिन तुम date लिख रहे हो वो date आएंगी यहाँ पे clear, हो गया इतना फिर 10 तुमारा, अच्छा ये numbering वहाँ पर मत देना numbering में सिर्फ तुमको याद दिलाने के लिए दे रही हूँ वहाँ जाके numbering मत देना, कुछ और ही हो जाएंगा वहाँ जाके numbering मत देना ठीक है, 10 के आएगा, address जिसको letter भेज रहे है बराबर ही कि ने, जिसको हम लोग letter भेज रहे है उसका address आने वाला है वहाँ पर फिर 11 में तुमारा क्या आएगा, subject आएगा कि तुम किसके लिए letter लिख रहे हो, किस basis पर किसके हिसाब से, किसके लिए letter लिख रहे हो, मतलब क्यू तुमारा, body आएगा, body of letter इस विल बे रिटन, according to the subject यह तुमारा रहेंगा, 13 यह क्या रहेंगा, body of letter जो है, वो तुमारा क्या रहेंगा, according to the subject रहेंगा issue of shares है, providing dividend है, या फिर giving interest है, paying interest है interest कैसे पे कर रहे हो, cash से पे कर रहे हो, electronic mode में पे कर रहे हो कैसे क्या, कब, क्यों पे कर रहे हो, वो सब कुछ तुमारे कब आएगा, body of letter में आएगा और उसी के साथ-साथ, last में आएगा तुमारा, तुमारे right में आएगा yours faithfully और अभी यहा पे yours faithfully लिखो, क्योंकि वह ही आता है, जादा करके, वह ही लिखना रहता है तो yours faithfully लिखो अभी अगेन क्या आएगा, name of company who is writing letter, who is writing the letter नहीं तो लिखेंगे, जिसको भेज रहे हैं, उनका नाम लिखेंगे, कोई sense नहीं बनेंगा who is writing the letter, फिर क्या आएगा sign आएगी, किस की sign आएगी, किस की साइगी, company secretary की क्योंकि letters कौन लिख रहा है, company secretary company secretary यहा पे बहुत बढ़ा important role play कर रहा है बहुत जादा बढ़ा important role play कर रहे है, जहापे company secretary को ध्यान देना पड़ता है confidentiality चीजों पे, ध्यान देना पड़ता है employees का काम का चीज कैसा है सही से काम कर रहे हैं क्या कर रहे हैं वो चीज पे ध्यान देना अगर किसी को कोई चीज नहीं आ रही है तो उनको train करवाना सही तरीके से यह साले secretary की क्या रहते हैं काम रहते है तो correspondence भी जो भी कर रहा है with depositor हो, with members हो या with debentor holders हो कौन करेगा company secretary ही करते है तो यहाँ पर किसकी sign आएंगे obviously जो letter लिख रहा है that is company secretary letter लिख रहे है तो उनका नाम आएंगा और उसकी sign आएंगे और नीचे क्या आएगा उनका नाम company name of CS done done thanking you body of letter में आएंगा ना बिटा वो तो body of letter में आएंगा thanking you यहाँ पर last में आएंगा ही आएंगा ठीक है चलो तुम्हारे लिए मैं लिख लेती हूँ that is a part of body of letter body का part है वो चलो तुम्हारे लिखी लेती हूँ अलग से लेकिन वो body of letter का part ही है तो अलग से उसमें है नहीं समझा क्या कितने points है अभी एक बार गिन लेते कितने points है टूटल मिला के तुम्हारे 18 points है अट्रा points तुम्हारे यह मतलब एक बनना ही चाहिए कि तुम्हारे letter में यह 18 points तो आने ही आने चाहिए अराम से अराम से बहुत अच्छे से तुम गिन के more than 3.5 marks तो तुम score ही कर सकते हो इसमें से सिर्फ तुमको यह याद में रखना है कि कोई भी चीज तुमको भूलनी नहीं है कोई भी चीज तुमको भूलनी नहीं है कोई भी चीज तुमको भूलनी नहीं है right? समझ गया तुम लोगों को? समझ गया? बेटा हर कोई correspondence कर सकता है बट अभी फिलाल के लिए तो तुम इतना इधान रखो तुमको company secretary जो है वो correspondence कर रही है क्योंकि अगर तुमनों कोने 11th का chapter पढ़ा रहेंगा 11th का first chapter जहां पे तुमको introduction of SP दिया हुआ as we are studying right now only secretarial practices right? और company secretary मतलब होई होता है न professional course में आता है और मैं CACMA और CS है कि नहीं? तो company secretary भी तो होते है फिर बराबर बराबर है समझ गया है सबको, clear हो गया है सबको चलो start करें, start करें, एक बार फड़ा फट से quick revision करेंगे मेरे साथ, तुम लोग घर पे बैटे हो लेकिन तुम बोलेंगे मेरे साथ तुम बोलेंगे, क्या है चलो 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 चली कौन आएगा name of the company कौन आएगा name of the company आएगी उसके बाद 2nd पॉइंट क्या है तुम्हारा address आएगा इड्रेस आएगा जो company letter लिख लिख रही है उसका address आएगा registered office का address आएगा proper address लिखना है क्योंकि तुम letter लिख रहे हो company proper address आएगा उसी के साथ सथ क्या आने वाला है तुम्हारा उसी के साथ सथ क्या आएगा SIN नंबर आएगा, company का SIN नंबर आएगा जो है 21 अलफा नुमरिकल नंबर 21 अलफा नुमरिकल नंबर जिसमें से 6, 6 are your alphabets and 15 is your number कितना है 21 अलफा नुमरिकल नंबर है जिसमें से 6 तुम्हारे रहते है एड्रेस लिखेंगे जिसको लेटर भेज रहे है उसका एड्रेस जिसको हम लोग लेटर लिख रहे है उसका एड्रेस वहाँ पर आएगा next is 11th में तुम्हारा लिखेंगे तुम subject लिखेंगे subject आएगा तुम्हारा और उसी के साथ सा 12th point के आएगा dear sir और ma'am madam लिख सकते हो कोई problem नहीं है ma'am भी लिख सकते हो कोई भी problem नहीं है next है 13th point 13th point में तुम्हारा body of letter आएगा letter of body आएगा बराबर है जिसमें last में तुमको thanking you ये तो compulsory लिखना ही लिखना है और उसी के साथ साथ we are done with the letter वाला thing जहाँ पे 14th point पे तुम लिखेंगे yours faithfully I'll tell you wait पहले ये complete कर लेते हैं मैं definitely आपके questions का जवाब दूँगी 14th point क्या है yours faithfully 15th point क्या है name of the company who is writing the letter जिसका name of the company जो उपर top में लिखा है ना first point पे same as point first that is name of the company और नीचे आएगा sign आएगा company secretary यसे लिखा हुआ आएगा and name of the CS जो भी sign कर रहा है जो भी sign कर रहा है उसका क्या आएगा वहाँ पे नाम आएगा everyone is clear with the format everyone is clear with the format समझ गया के सबको format तो समझ गया के सबको format तो समझ गया तुम लोगों को फड़ा फट से मेरे को बोलेंगे format समझ गया के आप लोगों को जल्दी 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 से बताएंगे चलो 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 जल्दी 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 बताओ तो जल्दी बताओ, format समझ गया है के तुम लोगों को Done चल अब अगर format समझ गया है तो जो तीन चाप्टर्स हैं हमारे बेसिकली उसमें कुछ भी तुमको hard नहीं जाएंगा You just have to, मतलब ऐसे रट्टा मत मारना कोई भी चीज का ये भी मैं तुम लोगों को बता रही हूँ, रट्टा मत मारना समझ के ले लेना पहले, format को समझ न Try to fit it in your mind क्योंकि अगर एक point भी भूल गयाना तुम लोग तो फिर तुमको आगे problem हो जाएंगे तो इसको रट्टा मत मारना विल्कुल तरिके से सिर्फ समझ के ले लेना कि क्या है, कैसे नहीं है करके और अगर ये तुमको आ गया तो सिर्फ तुमारे एक important चीज रह जाता है, वो ये and this you'll have to write according to the subject जो भी subject तुमको पुछा गया है, debenture पे interest पे करना है the way I told you before only, कैसे कैसे letters आ सकते हैं तुमको issue of share certificate के, वाई share certificate नहीं आया है, issue करना है उसको payment of dividend, जो अभी मैंने तुम लोगों को बोला payment of dividend through dividend warrant, अच्छा और एक चीज मेरी रह गई है तुमको बताने है मिरको, अगर कोई enclosure रहा, तो this will मतलब वो कहाँ पे आएंगा, enclosure कहाँ पे आएगा तुमारा in the end of the letter, enclosure मतलब अगर कोई attachment रहा, जैसे share certificate तुमको attach करना है, तुमको debenture certificate attach करना है या कोई receipt attach करनी है, तो वो last में तुमको यहाँ पे enclosure करके लिखना पढ़ेंगा, एंड फो एक्जांपल तुम interest warrant लगा रहे हुए आपे, तुमको लिखना पढ़ेंगा कि तुमने क्या enclose किया है, तुमने क्या attach किया है, वो तुमको लिखना पढ़ेंगा, ताट इस जो भी example रहेंगा, debenture certificate या, अगर तुम transfer कर रहे हो shares को, तो obviously तुमारे पास जो share certificate है, वो भी तुम transfer करेंगे, तो वो भी अगर तुम enclose कर रहे हो, तो आपे भी लिखना पढ़ेंगा share certificate, समझा, clear, जाए आगे, जाए आगे, चल, अब एक बात जो अदिती आपने पूछी mail को, कि ma'am is it okay if our letter exceeds one page, try कि एक page में सब कुछ fit हो जाए, ठीक है, and अगर exceed भी होता है, तो भी problem नहीं, लेकिन तुमको यहाँ पे कोई, मतलब मैं क्या मुलू, तुमको love letter बगरा तो नहीं लिखना है तुमको, right, you have to be specific, यह professional letter है, यह एकदम formal वाला letter है, तो तुमको, जो point है, वह specific point लिखना है, अभी इसका मतलब यह नहीं के, जो body of line, मतलब letter है, body का, वो तुम, मतलब, मतलब, पूरा composition type में लिख लो, ऐसा कुछ नहीं लिखना है, ऐसा कुछ नहीं करना है, specific रहना है, एकदम precise रहना है, जितना थोड़ा सा छोटा सा रहेंगा, तो वो छोटा ही रखना है, जादा मतलब डालो उसमें, यह भी करना है, वो भी करना है, ऐसा भी करना है, वैसा भी करना है, नहीं, मतलब एक पेज पूरा और आगे के पाथे लाइन रहेंगे तो चलेगा, बढ़ ट्राइ कि तुम एक ही पेज में पूरा करो, समझ में आ गया, clear हो गया सबको, clear, चलो, तो अब तुम्हारा काम क्या रहेगा, a homework for you people, a homework for you people, पहले तो तुम आज क्या करेंगे, जो second chapter अपन लोगो करेंगे, उसी के साथ साथ letter का format तुम अपने book में लिखेंगे पहले, letter जो है अभी तुम लोगोंने मेरे साथ लिखाई रहेंगा, लेकिन साथ ही साथ में तुम लोग एक बार फिर से वो letter लिखेंगे, और उसी के साथ साथ जो हमारे letters है, chapter number 6, chapter number 7, chapter number 8, जो भी letters है, सिर्फ एक quick revision करेंगे, quick glance करेंगे, अगर कुछ नहीं समझ में आया है, तो कल हम लोग obviously दुबारा फिर से मिल रहे है, तो definitely वहाँ पे तुम लोग मेरे letters को लेके भी doubts पूच सकते हो, clear, समझ में आ गया, समझ में आ गया, समझ में आ गया, जब हम लोग paper pattern, obviously हम लोग जब paper तो बहाँ पे फिर से letter आएगा, तो obvious बात है कि हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे, समझा, clear, समझ गया कि सबको फड़ा फट से बोलेंगे, with a thumbs up फड़ा फट से, चलो, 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 चल तो लेट स्टार्ट विद्धी थर्ड चाप्टर एक बार फिर से इंडेक्स पे जाते है अब अब ऐसे देखो न ऐसे तुमको अच्छा नहीं लगता कि फटा-फट से अपने चाप्टर हो रहे हैं रिवाइस भी हो रहा है हर एक चीज हो रही है तुम अटक जाएंगे तुम को लण नहीं करना है इसलिए मैंने बोला है इसलिए मैंने फॉर्माट भी लिख के दिया है आपको फॉर्माट अच्छे तरीके से करना है फिर body of letter में देखो, जब तुमको पता है कि तुम issue कब करते हो debentures को, जब shares को कब issue करते हो, तुम debentures कब प्रोवाइड करते हो, तुम deposits कब कर रहे हो, यह देखो न, यहाँ पर ही अपना सब होगा, देखो, shares, debentures, deposits, हर एक चीज़ यहाँ पर हो रही है तुमको यह पता रहे प्रिया न, तो letter जो है body का अपनो अपने अपसे लेख सकते हैं, कोई problem नहीं है, अपने घ्राप से लिख सकते हैं, कोई Problem नहीं है उसमें, अपने इसाब से लिख सकते हैं, मतलब क्या है कि जो proper चीज़े Judaism को लेके, वोस subject को लेके, बार-बार में वही चीज़ बोली हूँ, जो भी subject पूछा है, clearly read the letter की क्या पूछा है यहापे और उस हिसाब से तुमको letter में लिखना है clear, समझ में आ गया, समझ में आ गया, चालू कर दे, चालू करे आगे का चलो, बोलो, फडाफट से, let's start, let's start उसके पहले जो हम देख रहे थे, ना देखो, introduction हो गया sources हो गए अपना, correspondence with members, debenture holders and deposits के format हो गए format हो गए इन लोगों के, अब we'll be starting with the third chapter जिसका नाम है, issue of shares अब तुम sequence के साब से देखो, ठीक है first chapter में तुमको क्या था, finance के बारे में था, what is finance, what is corporate finance, वो था second chapter में तुमको क्या दिया है, shares के बारे में थोड़ा बहुत दिया, debentures के बारे में थोड़ा बहुत दिया फिर किसके बारे में दिया है, deposits, debentures, ये सब के बारे में individually तुमको बताया है, loans के बारे में बताया है, bonds के बारे में बताया है बड़ाबर है कि नहीं? अब आगे जाके तुमको individually हर एक में क्या क्या है वो बताएंगे individually issue of shares में क्या है issue of debentures में क्या है deposits में क्या है यह सब तुमको अभी आगे जाके समझेंगा बड़े आगे चालू करे चालू करे थोड़ chapter फड़ा फट से चलो बोलो issue of shares क्या है issue of shares चलो what is issue of shares shares का मतलब सबसे पहले तो मैं बताओ shares का मतलब क्या है यह तो भूलना ही नहीं चाहिए कल तो हम लोगोंने कित्नी बार पढ़ा हुआ है यह तो बिल्कुल नहीं भूलेंगे shares का मतलब क्या है फड़ा फट से बताएंगे a share is a share of share capital what is share a share is a share of share capital simple right what is share a share is a share of share capital यह तो मतलब तुम भी नहीं भूलेंगे और कोई भी नहीं भूलेंगा मतलब नील में भी पूछे तो तुम को आना चाहिए कि share का मतलब क्या है right है की नहीं बड़ाबरे की नहीं चलो बड़े आगे चलो लेट्स स्टार्ट विद धी थर्ड चाप्टर अब इसमें भी मैं बता सकती हूँ बहुत जादा स्कॉरिंग है यह बहुत जादा स्कॉरिंग है और थोड़े बहुत ऐसे क्वेशन्स है जो तुम्हारे क्या है रिड्यूज वाले क्वेशन्स है तो एक बार अपन लोग रिड्यूज वाले क्वेशन्स लिख लें इसमें से कौन से कौन से तुम्हारे क्वेशन्स रिड्यूज है क्या के सिलाबस रिड्यूज है फॉर्स्ट वाला कौन सा क्वेशन तो और मैं एक तुनर। ौर यह एक स्लबस नइक वनक सा लै एक स्वेनं क्लासिwest के लिए उनसा लए एक साकिल ही हरा तो नसाी है, एक स्वेनन ग्रश प्लासिद्वकाइट्टल Allotment of shares Fifth word, calls on arrears Fourth, effects of forfeiture of shares And next is surrender of shares ये जो तुम्हारे questions है, ये सारे क्या questions है? Reduced वाले questions है फड़ा फट से फड़ा फट से लिखके ले लो ये सारे तुम्हारे reduced वाले questions है चलो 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 लिक्के हुआ रहेंगा तो फड़ा फट से बताएंगे लिक्के हो गया करके लिक्के हुआ है तो जली जली बताएंगे लिक्के हो गया करके चलो देखो सबसे first question ही तुमाना क्या है? Reduced है question क्या है तुमारा? Reduced है Right तो बढ़ते हैं हमारे next question की तरफ That is issue of shares तुम तुमारे shares को कैसे issue करेंगे? Issue of shares A company में need capital to start a new project or expand or diversify It's first chapter में ही देखा है, second chapter में भी देखा है पैसे तुमको क्यों लग रहा है? Why do you need money? Why do you need money? पैसे क्यों लग रहा है तुमको एक नया business डाला है और जब वो business डालेंगे तुमको maximum returns भी तो मिलने चाहिए इसीले तुमको पैसे लग रहा है इसीले तुमको क्या लग रहा है überhaupt चलो methods of issue of stress यसे कितने methods है कॉनसे methods है मैं बता सकती हूं तुमको इतना interesting topic है यह इतना interesting topic है अगर तुम पढ़ भी लोगे न एक बार का तुमको समझ में आ जाएगा अच्छा ऐसे भी होता है के फिरके very interesting topic very interesting chapter very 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 interesting chapter चलो कॉनसे methods है कितने type of methods है यहाँ पर चार्ट दिया हुआ है फड़ा फड़ से तुम अपने book में यह चार्ट ड्रॉ करेंगे तुम अपने book में ड्रॉ करेंगे यह चार्ट सबसे first आता है public offer फिर आएका तुमारा existing equity shareholder यहाँ पर important word है existing equity shareholder किसी और को भूल गए तो चलेगा लेकिन यह word को कभी मत भूलना existing equity shareholder यहाँ पर सिर्फ equity shareholder के वालों के बारे में बात नहीं हो रही है यहाँ पर बात हो रही है किसकी existing equity shareholder की फिर existing employees again a word existing employees and last है private placements यह चार टाइप्स है जिसमें तुम क्या है methods क्या है issue of shares तुम चार वे में तुम्हारे shares को issue कर सकते हो done चलो public offer क्या है public offer में दो चीज़े एक है IPO और एक है FPO IPO का मतलब क्या है क्या लगना तुमको IPO का मतलब क्या रहेगा IPO का मतलब है a very first time जो तुम fresh एकदम fresh ताजा ताजा एकदम fresh वाला जब तुम share को issue कर रहे हो एकदम ताजा ताले share को issue कर रहे हो उसको हम लोग क्या बोलेंगे IPO that is initial public offer initial public offer a very fresh share जो तुम issue कर रहे हो market में in general in public जो तुम issue कर रहे हो उसको तुम क्या बोलेंगे IPO and same वही FPO का मतलब क्या है FPO का मतलब चलो यह पर नीचे है FPO का मतलब है further public offer further public offer further public offer का मतलब क्या है कि एक बार तुमने initial offer दे दिया एक बार initial offer दे दिया and you are done with the period you are done with that specific period वो खतम हो गया तुमारा period तो तुम आगे क्या करेंगे फिर आगे क्या करेंगे बराबर है क्या करेंगे नए market में बेजेंगे इसका मतलब क्या है IPO मतलब क्या है for the very first time very fresh share जो तुम क्या कर रहे हो issue कर रहे हो और FPO का मतलब क्या है उसी initial public offers को जो बेचे नहीं गए जो रहे गए है उसको तुम वापस re-share re-issue कर रहे हो clear समझ में आ गया इतना समझ गया चलो public issue और public offer of shares इसमें क्या होता है companies क्या कर रहे है offering shares to the public public offer of shares का मतलब क्या है offering shares to the public चलो लिकोफटाफट से offering का मतलब है offering shares to the public offering का नहीं public issue का मतलब है offering shares to the public this is the most common method used by the company the company invites the public to subscribe for its shares by issuing prospectors prospectors का मतलब क्या है अच्छे बच्चों की दुरह मैं तो को फड़ा-फड से बताओ prospectors का मतलब क्या है prospectors का मतलब क्या होता है चलो जली जली बताएंगे prospectors का मतलब क्या है तुमको याद था क्या colleges में तुम याद है तुमको चबी भी जाते हो नहीं चीज़ों के लिए तुमको अच्छे जिया जाता Hydra इंची स्टीन उसमें आती है किसमें तुम्हारे prospectors में आती है तो company को क्या करना पढ़ेंगा अपने prospectors को issue करना पढ़ेगा क्या करना पढ़ेगा prospectors को issue करना पढ़ेंगा The company can use two pricing methods to offer shares to the public offer shares to the public कौन से कौन से offers है पहला वाला है FIXED PRICE ISSUE method क्या है पहला-वाला बना चाड बनाएंगे अपन लोग Method to issue shares Methods to issue share सबसे first वाला कौन सा method है Public issue पढ़ रहे हो ना तुम तो यही intention से है यही दिवांग में रखके तुमको पढ़ना है कि हम जो भी भी पढ़ रहे हैं जो भी पढ़ रहे हमको अच्छे से score करना है हर एक subject में अच्छे से score करना है समझा के तुम लोगों को होता है अगर वो तुममारे दिमाग में रहेगा तो obvious बात है कि पिर क्या होने वाला है क्या होगा फिर obvious बात है कि तुम अच्छे से score कर पाऊगे अगर वही चीश दिमाग में रहेंगी तो score ही कर पाएंगे तुम लोग और फिर तुम सोचेंगे, चलो कॉपी कर लेंगे, कुछ होना नहीं है, मैं अभी बता रहे हूँ अगर तुमको successful होना है कोई भी चीज में, तो you don't have to copy तुमको अराम से खुद की दिमाग चला के तुमको paper लिखना है ने, तो फिर कोई भी फाइदा नहीं है और वही जाके आगे, अगर तुम सोच भी रहे हो कि तुम professional course करोगे that is CA, CA में, CS, या कोई MBA करेंगा, या कोई finance में, बैंकिंग करेंगा तुमारे हिसाब से जो भी तुम course करोगे, तो तुम कई भी भी successful नहीं बन पाएंगे अगर तुम सिर्फ copy करने पे बैटे रहेंगे तो, कोई भी sense नहीं बनेगा चलो, जाए आगे Public issue और Public offer of shares यहाँ पे कौन से pricing के दो methods है, कौन से कौन से दो methods है, लिखते है, चलो दो methods है, एक है fixed price issue method और दूसरा क्या है, एक तो है fixed price issue method और एक दूसरा क्या है, book building method कोई भी doubt रहेगा, कोई भी ऐसे रहेगा कि माम यह कैसे पढ़ना है, वो कैसे पढ़ना है, कुछ भी query रहेंगी तो तुम क्या कर सकते हो, तुम message कर सकते हो, तुम comment section में after watching the lecture, तुम comment section में डाल सकते हो, जो भी doubt रहेगा, जो भी query रहेंगी बिंदास डाल दो, we are there to help you, we are there to help you जो भी doubts रहेंगा, definitely clear होगा, not immediately but we'll try कि at least जब next lecture रहेगा, वो definitely clear रहेगा, कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, क्या करना है जो भी रहेंगा, आप comment section में डाल सकते हो, चलो, fixed price issue method, fixed price issue method में क्या होता है, हम लोग देखेंगे, under this method, the company states in the prospectors the quantity and the price at which the shares are offered fixed है, तुम देखते हो ना, कभी भी mall में या कभी भी shop में जाते हो, तुम आपे बहार ही दिया रहता है no discount, तुम कितना भी बोलोगे, तुमको कोई भी discount नहीं मिलेंगा, the prices of the product, prices of goods are fixed एकदम से fixed है, कुछ भी changes नहीं होने वाले है, उसमें, है की ने under this method, the company states and its prospectors the quantity and the price at which the shares are offered to the public the subscribers or investors are asked to pay a certain portion of face value of shares face value क्या face value the shares का, फटा फट से बोलो 100 rupees और entire issued price along with the application, sorry, 1 or 10 rupees था the company comes to know the demand of its shares only after the subscription period ends company can issue shares at par or premium अच्छा, par and premium वाला concept आप लोगों को पता रहेंगा मेरे खयाल से एक जो share है, वो तुमारा 10 rupees में है तो तुम उसको 10 rupees में बेच रहे हो, मतलब क्या है? अगर तुम उसको 15 rupees में बेच रहे हो, तो क्या है? प्रीमियम जिसमें से 5 rupees तुमारे क्या रहेंगे? प्रीमियम पे तुमने पेक, मतलब आट प्रीमियम तुम बेच रहे हो, बराबर है और अगर तुम इसको 9 rupees में बेच रहे हो, मतलब क्या है? यूर सेलिंग इट आट डिस्काउंट रेट, यूर सेलिंग इट आट डिस्काउंट रेट बराबर चला, देखो, जब public offering होती है, एक बार में जब public, मतलब जब company ने issue किया है और जब public खरीती है उसको, तो जैसे ही public खरीती है company को भी समझता है कि किसका demand कितना है, और क्यों है, क्यों नहीं है बराबर है कि नहीं किसका demand जादा है, किसका demand कम है, उनको भी समझ में आ जाता है और उस हिसाब से वो subscription भी कर लेते हैं फिर बाद में बड़ाबग, the company comes to know the demand of its shares only after the subscription period ends Company can issue shares at par and premium Fixed price method is used for all types of issues That is public issue, right issue, ESOS हो या ETSOS हो ESOS क्या होता है? आगे आएंगा, attention मत लीजिया बिलकुल भी समझ गया? Fixed price जहां पे तुम्हारा shares का price already fixed है Already it is fixed, already given है तुमको उसमें कुछ भी bargaining भाला पार नहीं मिलेंगा It is already fixed, उसको बोलेगे Fixed price issue method Book building method, अभी ये book building method में तुमको काफी concepts आने वाले हैं जो तुमको ध्यान में रखना है, match the following में काफी chances हैं आने के लिए Under this method, the issuer determines the number of shares and the issue price at which the shares will be sold by bidding process यहाँ पे क्या होता है? Bidding वाला process होता है The company issues are red hearing prospectors उपर क्या था? सिर्फ एक normal prospectors issue कर रही थी यहाँ पे book keeping method, book building method में क्या होता है? Red hearing prospectors issues कर रही with a range and price band and ask the investor to bid on it The lower end of the price band is called as floor price The lower end of the price is called as floor price And with the highest end, it is called as cap price बराबर है न, देखो न, lower end मतलब क्या होता है? Floor price, lower, नीचे और highest price मतलब क्या रहेगा? तुमारा cap price रहेगा और ceiling price, the final price at which the shares are offered to the investor is called as cut offer price अभी तक क्या समझा? Red hearing prospectors issue कर थी यह company और उसी के साथ-साथ उसमें तुमने क्या देखा? जो lower price है उसको क्या बोलेंगे? Floor price और जो highest price है उसको क्या बोलेंगे? Cap price And cap price और ceiling price और जस price पे तुमारा share fixed होता है That is, जस price पे तुमारा fixed होता है उसको क्या बोलेंगे? Cut price उसको क्या बोलेंगे? Cut off price Investor can bid any number of shares that they are willing to buy at any price within the price band Bidding is kept open for 5 days कितने दिन के लिए open रहती है? 5 दिन के लिए 5 दिन के लिए किनके bidding open रहती है? और उसी time पे तुमको क्या करना है? किस हिसाब से तुमको shares बेचना है? किस पे तुमको क्या price पे share बेचना है? वो तुम क्या करेंगे? इसी 5 days में तुम decide करके रखेंगे The bidding along with the application money is to be submitted to the lead merchant bankers called as bookrunners who enters the bid in a book After bidding is over, company fixes cut-off price based on the highest or best price at which all shares and offer can be sold Company issue prospectors which contains the final price and book building method is used for public issue that is IPO and FPO Final price जब तुमारा issue होता है जब तुमारा final price decide होता है तब तुमारा normal prospectors भी issue होता है company की तरफ से लेकिन अगर उसके पहले bidding वाला system होता है तब तुमारा क्या issue होगा? Red hearing prospectors issue होने वाला है उसके बाद lower price को बोलेंगे floor price, highest price को बोलेंगे cap price जो भी final price रहेंगा, जो भी best price रहेंगा उसको तुम क्या बोलने वाले है? cut off price बोलने वाले है फिर ये bidding तुमारा किते दिन तक चालू रहेंगा? 5 दिन तक रहेंगा, 5 दिन तक bidding रहेंगा 5 दिन तक तुम bidding कर सकते हैं और इसी के साथ साथ जब भी तुमारा bidding भी तुम decide हो जाता है and you are the lucky winner, right? तो तुम क्या करेंगे? application money के साथ साथ तुम किसको देंगे? lead merchant bankers जो bidding का पूरा हिसाब रखता है जिसको हम लोग बोलेंगे book runners clear? समझ में आ गया क्या? and this method is used for public issue that is for IPO and FPO जो थोड़ी ताइम पहले अपन लोगों ने बात की थी IPO और FPO का मतलब क्या है? initial public offering जो पहली बार issue होता है very fresh, very taza-taaza और FPO का मतलब क्या है? further public offer और follow on public offer यह देखो refers to the process of offering shares of a company to the public for the very first time और, और IPO, before or IPO company is not a listed company and its shares are privately held but after IPO company becomes a listed company and its shares can be bought and sold by the investors in open market FPO का मतलब क्या है? FPO का मतलब क्या है? it is also called as follow on public offer when a company issues shares to the public after an IPO it is called as FPO when a company issues shares to the public after an IPO it is called as FPO that is for the public offer clear? समझ में आ गया? और एक last point है FPO led to an increase in the subscribe capital of the company समझ में आया के सबको? clear हो गया के सबको? जल्दी जल्दी बोलेंगे clear हो गया के सबको? हो गया के clear? चलो जल्दी जल्दी फड़ा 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 से बताओ फड़ा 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 से बतायेंगे clear हो गया? क्या so that आगे बढ़ते आएगा और फिर से बता रही हूँ फिर से बता रही हूँ don't forget after you are done with your SP paper after you are done with your OC paper या फिर economics का paper maths का paper and उसी के साथ साथ हर एक individual paper हर एक subject का individual paper जबी भी होता है do comment do comment की तुमारा paper कैसा था do comment की paper कैसा था तुमारा चालो चालो करे next है हमारा offering shares to existing equity share बबा यहाँ पर फिर से मैं बोल रही हूँ क्या है यह existing equity shareholder company में raised funds by offering shares to its existing equity shareholders as follows याद आ रहा है कि कल बात हुई थी अपनी right issue और bonus issue तो मेरे को चल्दी जल्दी बताएंगे कि right issue और bonus issue जो है वो कौनसे type of shareholders को मिलते है equity shareholder को यह right मतला features है या rights मिलते है या preference share वालो को मिलता है किसको मिलता है किसको मिलता है चलो बोलो जल्दी जल्दी बोलो ध्यान में रहेंगा तो यह answer में सब कुछ है तुमको answer में दिया हुआ है किस में मिलता है करके बट फिर भी मैं तुम लोगों से सुनना चाहती हो obviously कि यह किसको मिलता है करके equity shareholder वालों को यह preference shareholder वालों को obviously obviously यह देखो यहाँ पर लिखा हुआ है equity shareholders equity shareholders वालों को यह right मिलता है कौन सा right issue and bonus issue जो है very good, very good, very good equity shareholders को मिलता है right issue when a person want to raise further capital that is FPO की बात चल रही है यहाँ पर IPO की बात नहीं चल रही है when a company wants to raise further capital it can issue shares at existing equity shareholder in the proportion of their existing shareholdings in the proportion of existing shareholding such an issue of shares is called as right issue of the shares जो भी तुमारे shares है वो तुम किसको दे रहे हो वो तुम तुमारे existing equity shareholders को दे रहे हो किसको प्रवाइट कर रहे हो existing equity shareholders को प्रवाइट कर रहे हो इसका मतलब क्या है और कौन से वे में प्रवाइट कर रहे हो कौन से in the proportion to their shareholders existing shareholdings प्रिमिटिव राइट को सब्सक्राइब किया है यहां पर दिया हुआ है already means first option to buy कंपणी ने share issue कर दिये ठीक है कंपणी ने shares को issue कर दिया सब से first priority वो shares को buy करने की किस की रहेंगी कौन buy करेगा सब से first priority किस की रहेंगी किस को मिलेंगा सब से first right Obviously, तुम्हारे existing shareholder को मिलेंगा, किसको मिलेंगा? Existing shareholder को मिलेंगा, घर के इंसान है न? तो पहले जो भी जाएंगा, वो किसमें जाएंगा? घर के इंसान में जाएंगा, उसी के बाद हम लोग क्या करेंगे? अगर कुछ बचा, तो बहर के इंसान को देंगे फिर, राइट? चलो अच्छा, ये जो provisions है, ये तुम लोग पढ़ेंगे ये जो provisions है, वो क्या करेंगे? तुम लोग पढ़ेंगे Again, a difference between आ सकता है, between right issue and bonus issue difference between right issue and bonus issue, ये तुमको आ सकता है, clear? समझ गया? चलो bonus issue, bonus मतलब क्या होता है? bonus मतलब क्या होता है, जो तुमको free में shares मिल रहे है, वो, bonus मतलब क्या होता है, जो तुमको free में shares मिल रधिवाले में तुम अपने servants को देते हो, workers को देते हो, staff को देते हो, bonus देते हो, बराबर है कि नहीं, तुमको ध्यान में रहेंगा तो तो वैसे ही same, जो भी shares है, जो भी shares है, वो क्या करते हैं तुम लोग, obviously तुम्हारे existing shareholders को free of cost में provide करते हैं, bonus are fully paid up shares issued free of cost to the existing shareholders in proportion to their shareholding, usually financially sound company issues shareholders out of its accumulated distributed, distributable, profits and reserves, जो भी तुम्हारा profit रहेगा, जो भी तुम्हारा reserves रहेगा, उसमें से ही दिया जाएंगा, ज्यादा profit हो रहा है तो company ने सोचा कि चलो, bonus दे दिया जाए, बराबर है कि नहीं, या ऐसे तुमको bonus दे दे देंगे, कुछ अच्छा clear, done, done, चलो, जाए आगे, यह सब यह देखो, जो provisions है, यह तुमको read करने है clear, next है, next है, third है, that is offering shares to the existing employees, offering shares to the existing employees a company can raise funds by offering shares to its existing employees, as जो उपर बोला था, मैंने ESOS आएगा तुमको क्या आएगा तुमको, ESOS आएगा ESOS, ESPS, SARS, और क्या है, sweat equity shares, सबसे first आएगा तुमारे employee stock option scheme under this scheme, okay, I want to tell you one thing, is that कि यह पूरे chapter में, हम लोग सबसे चीज जो neglect करते हैं, वो यह वाली चीज निगलेट करते हैं, यह वाला जो point है न, यह चारो point को निगलेट करते हैं, जब कि यह वाला और यह वाला बहुत important question है, short notes में तुमको यह आ सकता है, what is ESOS and what is sweat equity shares, यह तुमको मदला तुम आग भी बंद कर लो तुमको आना चाहिए, तुमको नीन में भी पूछ ले तो तुमको आना चाहिए, क्योंकि यह कभी भी पूछ सकते हैं, तुमको high possibilities है, high chances यह पूछने के, in fact, जो important questions है, उसमें मैंने इसको mark करवा के दिया हुआ है, मैंने इसमें भी तुमको बताया हुआ है, तो यह भी तुमको नहीं छोड़ना है, under this scheme, permanent employees directors or officer of the company और its holding company, और its subsidiary company are offered the benefit or right to purchase the equity shares at a future date, at a pre-determined price इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है, कि future date में आप कभी भी खरीद लो, share मेरे को चलेगा, मेरे को कोई problem नहीं है और वही share तुमको कौन से price पे मिलेंगा, existing जो starting में price decide हुआ है उसी price पे मिलेंगा कभी कभी कैसा होता ना, share का price बढ़ जाता है बराबर है कि नहीं, तो जब भी तुमको खरीदना रहता है, जो भी बढ़ा हुआ price रहता है, उसी हिसाब से खरीदना पड़ेंगा लेकिन, लेकिन employee stock option scheme में क्या होता है, जो pre-determined price है, जो पहले वाला price है, वही तुम pay कर सकते हो, भले तुम आगे जाके future में, कभी ही भी pay करोगे, चलेगा, मिलको कोई भी problem नहीं है और यही price रहेंगा, pre-determined price रहेगा तुम लोगों का encourages employees as they feel proud to be the owners of the company for which they are working and company also benefits as it can retain good employees यह specialist scheme किसके लिए है, यह special scheme जो है, यह है तुमारे employees के लिए so that कैसे, अभी तुमको भी बता, employees तुमारे यहापे काम कर रहे है, तो obvious बात है, अगर employees काम कर रहे है तुमारे यहापे तो retain भी तो करना पड़ेंगा, अच्छा काम चल रहा है, सबको छाठ चल रहा है, profit भी हो रहा है, तो जो employees है, उसको रिटरन करना पड़ेंगा Retain मतलब उनको तो संभाल के रखना पड़ेंगा न तुम लोगों को है की नहीं संभाल के रखना पड़ेंगा तो दे दिया जाए उनको भी कोई Stock Option Scheme बराबर फिर अपन लोग डिरेक्टली आएंगे Employee Stock अच्छा जो भी Provisions शोड रही हूं मैं मतलब छोड नहीं रही हूं यह तुम्हारे लिए रीडिंग के लिए है तुम्हारा Homework रहेगा आज का कि तुमको यह सारे Provisions पड़ने है मैं कल तुम लोगों को पूछूंगी सारे Provisions पड़ने है Employee Stock Purchase Scheme Under this scheme the company offers equity share to its employee at a discounted price which they can buy at a future date यहाँ पे क्या दिया है तुमको जो भी price दिया हुआ है वो discounted price पे दिया हुआ है जो भी share है वो क्या है discounted price पे तुमको share दिया हुआ है price दिया हुआ है The company deducts a certain amount from the salary और सबसे best चीज तो है कि salary मैं से deduction हो रहा है तुमको अलग से कुछ pay करने की जरुवत नहीं जो भी तुमारी salary है उसमें से तुमको reduction हो रहा है तो you don't have to worry about that also Third है stock appreciation right scheme Under the scheme the employees are given a right to receive appreciation in the value of specified number of shares of the company at a future date जो भी चीज हो रही है वो तुमने एक बार observe की रहेंगी जो भी हो रहा है वो सारा future date पे हो रहा है वो सब कुछ क्या हो रहा है future date पे बात चल रही है appreciation बोलो या उसके पहले का तुम employee stock purchase का बात करो या employee stock option scheme का बात करो बराबर चलो The company allorts a specified number of stock appreciation right units that are linked to the value of the company shares on the date of the allotment on the relevant date that is the future date depending upon the appreciation in the value of shares which are linked to SAR units the employees paid the appreciation in cash or through equity shares that is through electronically bhi हो सकता है सार्स is a form of bonus compensation given to the employees if the company performs well and its market price of shares goes up ही देखो जो भी है सब existing लोगों के लिए है जो भी है किसके लिए है existing shareholders के लिए है जिनको जादा helpful रहेंगा उनके लिए है ताकि तुमारे employees क्या रहे फिर से बताओ मिरको employees क्या रहे तुमारे retain रहे तुमारे employees टिके रहे तुमारे बताओ रहेंगा तुमारे बताओ रहेंगा special resolution होता है ordinary resolution होता है सारे अलब अलब type के resolutions होते है and last is equity share holders these are the shares issued by the company to its directors or employees at a discounted or consideration other than the cash other than the cash it is issued in the recognition of their valuable contribution to the company which has resulted in increased profit equity shares rank peripassu with other equity shares this shares have a lock-in period of 3 years that is they cannot be transferred during this period lock-in period मतलब क्या है उस period of time में कोई भी shares तुम transfer नहीं कर सकते transfer of shares मतलब क्या shares equity shares है उसको preference share में convert करो या preference share को equity में convert करो या debenture में convert करो या debenture से equity में convert करो सब मैंसे तुम कुछ भी नहीं कर सकते कोई भी चीज को transfer नहीं कर सकते है Company has to get approval of shareholders through special resolution to issue sweat equity shares समझा And last point जो हमारा है वो है private placement When a company offers its securities to select a group of person not exceeding 200 it is called as private placement It is not exceeding 200 200 से ज़्यादा exceeding नहीं है उसको अपन लोग क्या बोलेंगे private placement बोलेंगे So again a very important very important question बहुत important question था ये और हाँ तुम बोलेंगे madam बहुत बड़ा है इसको learn कैसे करेंगे देखो learn इसमें तुमको बाकी कुछ नहीं करना है सिर्फ एक learn करना है बाकी तुम आराम से लिख पाओगे Sorry you know the concept अभी तुमको concept और clear हुए रहेंगे revision के बाद sweat equity shells बहुत important है इन दोनों को बूलना मत जितना भी होगा चलेगा ये दोनों तो तुम करके ही जाएंगे इन दोनों को बूलना मत समझा clear हो गया जैसे खाने को नहीं बूलते सुने को नहीं बूलते बराबर वैसे इन दोनों को भी मत बूलना और ये learning part है न तो मिरको पते कि तुम ignore करेंगे तुम लोग इसको बोलेंगे कि छोड़ दे जाने दे यार जबाएंगा खुद के मन से लिखेंगे ऐसा मत करना समझा? चल देखो allotment of shares में तो provisions and conditions for allotment of shares ये तो तुमारा question ही नहीं है बना provisions of share, procedure of shares, allotment of shares का तो question ही तुमारा reduced है तो तुमको इसका भी डर नहीं है it is reduced totally share certificate a very important question again share certificate यार तुमको तो पता ही है किसको दिया जाता है share certificate बोलो फटाफट से share certificate किसको दिया जाता है किसको देंगे share certificate किसको देंगे बोलो किसको देंगे share certificate किसको देते है चलो जल्दी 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 बताओ किसको देते share certificate it is a registered document issued by a company which is an evidence of ownership of a specified number of a shares of the company share certificate is the prima facie evidence to the title of the shares that is a shareholder of our company and what is the shareholder of our company? which is written as the shares of the company you know what you say annual day and you have certificates you have won't win you have won't win but certificates are got right different different exams you have certificates so share certificate share certificate has to be issued under the common seal of the company if any and signed by two directors duly authorized by board of directors and the company secretary or any other authorized person company has issued that share certificate to all the alloties as well as transferees on transfer of shares it is issued on partly or fully paid up shares clear now we will see the contents are very easy what is happening what is happening but what is happening is easy we will leave it we will leave it we will leave it in the form of SH-1 as prescribed under companies rules 2014 name of the company scene registered office address we will leave it folio number share certificate number name of the member nature of shares nature of number of shares distinct number of shares now what will you do what will you do what will you do what will you do body of letter all the things you need to do body of letter letter i have given you format body of letter all the things you need to do all the things you need to do amount paid on share common seal if any signature of two directors and company secretary oh okay you know the same thing all the things do not duplicate share certificate tell me what company duplicate share certificate can be issued can be issued duplicate share certificate issue tell us तुम लोग जल्दी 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 से बताएंगे शेयर सर्टिफिकेट डूब्लीकेट इशू हो सकता है क्या चलो बोलो जल्दी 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 बोलो मेरी हिसाब से तो हो सकता है मेरे खयाल से तो हो सकता है तुमारे हिसाब से क्या लगता है हो सकता है कौनसे कंडिशन में हो सकता है फिर वह भी तो बता तो कौनसे कंडिशन में हो सकता है कौनसे कंडिशन में हो सकता है येस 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 फेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड अर्य हां येस हो गया अब ये बदाओ कॉनसे सिचुएशन में हो सकता है थोड़ा सा इंटराक्टिव रखो तुम भी फड़ा पड़ से जवाब दो मेरे को मतलाब कैसे तुम लोगों को कितना आ रहा है कितना सामझ में आ रहा है करके कितना याद है तुम लोगों को वाँ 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 अचे जवाब गया ओके गुम हो गया तो या फिर अन्सक्यूर्ड इशू और मिस्प्लेश्ट और और इस दिस्ट्राइड और लॉस और शेर और फट गया तो अरे वो तो दियाई ही नहीं तुमने वो तो बुलाई नहीं तुमने अगर गलती से फट पट गया तो फिर क्या करेंगे तुम लोग नलब है लेकिन फट गया तो फट भी सकता है ना बabytes यह presses और और A company can issue share certificate if original share certificate has been defached, mutilated or torn and a surrender to the company उस चकर में तुम क्या कर सकते हो, तुम्हारा issue हो सकता है share certificate वापस It has been proved by the holder that the original share certificate is lost or destroyed वाला पहले तुम उनने बताया कि कौन से कौन से circumstances में तुमको वापस से duplicate share certificate issue हो सकता है और दूसरे इसमें क्या दिया हुआ है दूसरे इसमें क्या दिया हुए तुमको प्रूफ देना पड़ेंगा तुमको वो प्रूफ करना पड़ेंगा कि तुम्हारा जो certificate है वो lost हो गया या फिर destroy हो गया है In case of loss of certificate The company puts up a notice in the newspaper to announce the loss of the share certificate और अगर ये newspaper में डाला है हम लोगोंने कॉनसे सकम साइंसे में अगर तुम्हारा गुम हो गया है मतलब अगर तुम्हारा खो गया है paper राइट शेर सर्टिफिकेट खो गया है तो company क्या करेंगी? निउस्पेपर में देंगी और अगर सामने वाले किसी भी इंसान को मिल रहा है वो पेपर Certificate, I am sorry अगर Certificate मिल रहा है तो वो directly जाके शेर ओल्डर को देखा है या कमपनी को देगा क्या लगत थे तुम लोगों को? क्या लगत थे तुम लोगों को? वो directly जाके shareholder को देंगा किसको देगा वो? shareholder को देगा? नहीं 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 वो directly जाके किसको देगा? company को देगा shareholder के हाथ में नहीं देंगा company के हाथ में जाके देंगा and ask the fighter if any to return it to the company if company does not get any response from the public within the specified time the company can issue a duplicate certificate duplicate certificate should be issued within 3 months from the date of application company issues it only to the registered shareholder the duplicate shareholder should be state on the board that it is a duplicate share certificate मतलब तुम देखो कि कितना ध्यान रखा जाता है हर एक चीज का हर एक चीज का equally कितना ध्यान रखा जा रहा है अगर तुम duplicate share certificate भी दे रहे हो तो फिर वहापे उपर से state कर देना कि ये duplicate share certificate है so that उसी share certificate का कोई गलत वे में इस्तमाल ना करे इसलिए company इतना सारा ध्यान दे रही है company has to pay heavy penalty if it is issued duplicate certificate with the intent to default अभी मैंने बोला कोई भी गलत हाथ में नहीं होना चाहिए या कोई गलत काम नहीं होना चाहिए इसलिए फिर तुमको क्या करना पढ़ेंगा क्या तुमको करना पढ़ेंगा वापे लिखना पढ़ेंगा कि यह duplicate share certificate है और उसी के साथ साथ तुमको company जब भी इशू करती है तो उसको penalty पढ़ेंगी अगर वो कोई भी fraud के वे में duplicate share certificate बना रहे है तो समझ गया अगर समझ गया तो फड़ा फट से मिलको नमसब देंगे फड़ा फट से बताएंगे कि समझ गया करके चलो जली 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 बोलो यह chapter का पस एक last point बचा है last point बचा है और फड़ा फट से खतम करेंगे and we are done with the third chapter also सिर्फ थोड़ा सा point बचा है थोड़ा सा और जो सबसे जादा interesting है और सबसे जादा important है यह chapter का क्योंकि यह transfer of share sorry surrender of shares poor feature of shares यह सारा सब कुछ आपका reduced है बस बाकी है अभी transfer of shares and transmission of shares यह हम लोग directly पढ़ेंगे कहा से distinguish between say चलो distinguish between प्याव सब लोग चलो और जादा करके तुमको difference between यह आने वाला है तो यह तो तुम red से LDR LDR आका सर हमेशा हमको पढ़ाते हैं मतलब हमेशा जभी हम पढ़ें आका सर से तो आका सर ने हमेशा बोला हुआ है कि LDR मतलब मतलब जो भी तुमको यह लग रहा है और बहुत सारे चीजें हम लोगों को माक करवाये जो भी नग रहे ना उसको माइक करेंगे तो तुम यह क्वेशन को माइक करेंगे यह स्पेशल ट्रिक है आका सर की जो बहुत अच्छा और जो बहुत हिल्फुल मैं बता रही हूं तुम लोगों को बहुत जादा हिल्फुल है तो दू मेंटेन तुम लोग भी करो यह अच्छी आदत लगवा दो तुम अपने आपको भी तो तुम्हारे ले भी बहुत जादा हिल्फुल रहेंगा यह चीज meaning transfer of shares mean voluntarily or deliberately giving anyone's share to another person by entering into a contract or a person that is I am transferring my shares by myself voluntarily means what you mean by yourself you transfer from your own no matter what you mean by yourself, no matter what you mean by yourself you transfer from your own, what you mean by yourself, voluntarily or deliberately transmission का मतलब क्या है, it means transfer of ownership of members share to his legal representative जो तुम्हारा legal representative है, legal hair है due to the operation of law it takes place on death, insolvency or insanity of the member उस time of period पे तुम्हारा क्या होता है, transmission of shares होता है when done, it is done when member wants to sell his shares or give his shares as a gift और transmission में क्या होता है, it is done when the member dies या फिर operation of law, again यहापे आ सकता है operation of law next is nature of action nature of action, it is voluntarily action taken by the member voluntarily again, खुद के मर्जी से and transmission में, it is involuntarily action, it is due to operation of law parties involved in transfer of shares, there are two parties involved the member who is called as transferor or the buyer is called as transferee दो parties है, buyers or seller market भी हो, जो भी हो, कहां पे, कहीं पे भी हो, दो parties होने चाहिए एक party रहेंगी तो काम तो होना नहीं है, काम तो बनना नहीं है तो दो parties होने चाहिए, तो buyer को क्या बुलाएंगे तुम? transferi बुलाएंगे और जिसको हम लोग दे रहे हैं, shares, उसको क्या बुलाएंगे तुम लोग? मतब जो share दे रहे हैं, उसको transferor और जिसको दे रहे हैं, उसको क्या बुलेंगे? transferi, यहाँ पर there is only one party example, nominee of the member in case of death of the member of the legal representative. 5th point है, instrument of transfer, transfer requires instrument of transfer, it is the contract between the transferor and the transferi, और transmission में कोई भी नहीं है, क्योंकि खुद का legal representative ही है, तो अगर खुद का legal representative है, तो तुमको किसी की क्या जरूरत लगेंगी, कोई भी contract की या कोई भी चीज की क्यों जरूरत लगेंगी, बराबर है कि नहीं, खुद का खुण रहेंगा, तो खुद कोई वरुसा ही रहेंगा, ना? Next है, initiated by, transferor initiates the transferor process, क्योंकि उसको देने हैं, I am the transferor, मैं shares तुमको दे रही हूँ, मैं shares तुमको बेच रही हूँ मेरे, तुमको transfer कर रही हूँ, voluntarily transfer कर रही हूँ, तो process कहा से start होगा? मेरे से start होगा, that is, I am the transferor and you are the transferee. Legal representative of official receivers initiates the process of transmission. Consideration, consideration मतलब क्या? Something in written, यहाँ पे लिकलो, ध्यान में रखलो. Transferor of share is often done by members to receive some consideration, that is, buyer has to pay for the shares, except given as a gift, that is, bonus. No consider is involved here, the legal heir or official receiver need not pay for the shares. Last is, the liability of the transferor ends after the shares are transmitted or यहाँ पे, original liability of the member continues in the case of transmission of shares, जो भी original इंसान है, उसकी liability continue होती रहती है. And the very last point, that is stamp duty. Transfer of share में stamp duty as per the market value of shares has to be paid, और यहाँ पे no stamp duty is to be paid. And you are done with our third chapter, third chapter भी हमारा खतम हो गया है. Third chapter भी हमारा खतम हो गया है. Most probably कल हम लोग 4th और 5th chapter को खतम करेंगे. Clear? सब लोगों को समझ गया? सब लोगों को समझ गया? पका समझ गया? Okay, चलो. तो I wish की जो भी हम लोगोंने आज पढ़ा हुआ है, पढ़ा फ़र से मेरे को thumbs up दो, पढ़ा फ़र से मेरे को बताएंगे, के तुम लोग समझ गया है, नहीं समझ गया? और, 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 आज तुम पढ़ेंगे, जो मैंने तुम को काफी चीजे पढ़ने के लिए बोल रही है. पस थोड़ा टाइम स्पान है, थोड़े टाइम स्पान में ही पढ़ना है, थोड़ा ही टाइम बचा है, पेपर खतम होने के लिए, पेपर शुरू तु हुआ है अभी, बट वही, बहुत जल्दी खतम भी हो जाएगा, तुम को समझेगा में नहीं, बस इतना है कि पढ़ते रहो, और, तभी तुम कई कुछ कर पाएंगे, बराबर है, अगेन आ इम टेलिंग यू, अगेन रोज बताओंगे, बोलोंगे तुम को, लेकिन अगेन आल बेस, अगेन अगेन आगेन विट करो, और अगर रवाइस करोगे तो ही अच्छे माक्स मिलेंगे, and with a motivation तुमको हर बार हर दिन यही सोचना है कि you have to get very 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 good marks समझा समझा चमको चलो बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई टेक केर